Explaining social democracy. Social democracy is a political, social, and economic philosophy within socialism that supports political and economic democracy. आमतौर पर जो डेमोक्रेसी का मफ़हूम लिया जाता है वो ये है कि जहाँ आवाम के मुंतखब नुमाइंदा हुकूमत हो वो जमहूरी हुकूमत कहलाती है। लेकिन सोशल डेमोक्रेसी जो है उसके अंदर जो फ़िलासफ़र्स ने कंट्रीब्यूट किया है वो ये है कि सोशल डेमोक्रेसी महज़ रवायती जमहूरियत तक महदूद नहीं है, बल्कि अब इसके अंदर political, economic and social dimension भी इंक्लूडेड है। So as a policy regime, it is described by academic and uh, as advocating economic and social interventions to promote social justice. Social and economic interventions क्यों मस्ट हैं? ताकि तमाम लोगों को सोशल जस्टिस प्रोवाइड किया जा सके। सोशल जस्टिस से क्या मुराद है? कि सब लोगों के पास बराबरी के मौक़े हों और लोग अपने आप को, अपने ख़ानदानों को यकसां तौर पर ग्रो कर सकें। उनके पास ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हों जहां उन्हें ये ना लगे कि उनके साथ डिस्क्रिमिनेटरी सलूक हो रहा है या कहीं पर नाइंसाफ़ी हो रही है या वो कानून की नज़र में बराबर नहीं है। So within the framework of a liberal democratic polity and a capitalist oriented mixed economy, हालांकि हर तरफ दुनिया के अंदर हम सब जानते हैं कि लिबरल डेमोक्रेसीज की बात है, तो फिर इस सोशल डेमोक्रेसी के कॉन्सेप्ट की क्या ज़रूरत थी? The protocols and norms used to accomplish this involve a commitment to representative and participatory democracy, measures for income redistribution, regulation of the economy in the general interest and social welfare provisions. यानी जहाँ मुआशी तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा, वहाँ उसके साथ साथ लोगों की रिप्रेजेंटेशन, लोगों की पार्टिसिपेशन जो है उसके बारे में ये ध्यान रखा जाएगा कि अमूमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी हो रहा है। So due to long understanding governance by social democratic parties, uh, specifically in Europe, we can say that during the post-war social democracy became associated with the social liberal paradigm and welfare states within political circles in the late 20th century.
दूसरी जंग अज़ीम के बाद बिलखसूस यूरोप ने अपना एक निज़ाम कायम करने की कोशिश की, बिलखसूस वो रियासतें जो सोशलिस्ट फ़िलासफ़ी को फॉलो कर रही थी। दूसरी तरफ वेस्ट ने अपनी प्रैक्टिसेस की, लेकिन अब दुनिया के अंदर जो अवेयरनेस आ रही है, दुनिया में रहने वाले जो लोग हैं वो मुख्तलिफ़ निज़ामों के तजुर्बात से जो बात सीख रहे हैं वो ये है कि जहाँ जहाँ दुनिया के अंदर अगर गुर्बत है, अगर इनइक्वालिटी है, तो उससे कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो राइज़ करते हैं और कॉन्फ्लिक्ट के सॉल्यूशन का बेहतरीन हल, बेहतरीन स्ट्रेटजी क्या है? सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ। अगर लोगों के हालात को बदला जाए और वो बदला महज वक्ती ना जाए तो उससे क्या होगा? पावर्टी भी कंट्रोल में आएगी और कॉन्फ्लिक्ट्स भी मैनेज किए जा सकेंगे। So the countries with slow or stagnant economic growth face problems of high poverty and inequality rate that lead to the appearance of conflicts. वो मुल्क, वो निज़ाम जो ये नहीं सेटल डाउन कर पाते कि उनके यहाँ जो मुआशी तरक्की है उसका पहिया चलता रहे, वहाँ पर ज़्यादा गुर्बत होती है और उसके नतीजे के तौर पर वहाँ मुआशरा जो है वो तकसीम दर तकसीम होता है, क्लास सिस्टम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है और बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट जो हैं वो राइज़ करते हैं। तो इसका इसका सलूशन मुख्तलिफ़ निज़ामों के अंदर मुख्तलिफ़ फ़िलासफ़र्स ने जब स्टडी किया तो उन्होंने ये कहा कि बहुत सारे जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं या जो बहुत सारे दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं जो ये चाहते हैं कि दुनिया में अमन कायम हो, दुनिया में रहने वाले बसने वाले अफराद की ज़िंदगियों के मेयार को बेहतर किया जा सके और ख़ास तौर पर वो लोग जिनके पास रिसोर्सेज कम हैं, जो पुअर रिसोर्सेज पीपल हैं, जिनके पास ऐसे ज़राए मुहैया नहीं हैं जिससे वो अपनी ज़िंदगियों को बेहतर कर सकें, उनकी ज़िंदगियों को इम्प्रूव करने के लिए ख़ास तौर पर जो डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर्स थे उन्होंने बहुत सारे मंसूबे शुरू किए। इसमें उन्होंने कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस भी इस्टेब्लिश की, जिनका मतलब ही ये था कि इस वक्त दुनिया में जो मसाइल का हल है वो किस में वाबस्ता है कि दुनिया को सोशल कैपिटल प्रोवाइड किया जा सके, यानी शेयर्ड जो एक्सपीरियंस है जहाँ एक ख़ास इलाके, एक मुल्क, एक जगह पर रहने वाले अफराद जो हैं वो अपने तौर पर मुश्तरका लाहे अमल इख्तियार करके अपने मफादात को परसू करेंगे तो उनके लिए अपने मकसद को हासिल करना जो है वो मुमकिन भी होगा और यही बेसिकली सोशल डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट है।